नमस्कार सीजी जौवेजुकेसन में आप सभी साथियों का बहुत बहुत स्वागत है साथियों व्यापम ने दिया जरूरी आदेज जी हाँ जिन साथियों ने सीजी व्यापम में रजिस्ट्रेशन किया है उनके लिए बड़ी खबर है देखिये जो साथि दो बार तीन बार रजिस्ट्रेशन किये हुए है जिनका कुछ आपका नाम में मिश्टेक हो गया है डेटा बर्थ मिश्टेक हो गया जिसके वज़ा से आपने दो बारा रजिस्ट्रेशन किया गलती के वज़ा से बार-बार रजिस्ट्रेशन किया है और फाम भरा था उनके लिए reopen कह सकते हैं या फिर आप जो है मर्ज वाला option open हो रहा है पूरे विस्तार से बात करेंगे क्या है पूरा update तो जो साथी नए हैं भई चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे देखी साथियों जैसा कि आपको मैं बता दू cgvapam के official site में जैसे ही आप जाएंगे cgstate.gov.in और जाने की बात अपने id और password से अपने profile ले जाएंगे तो यह जो आपको screen पर दिखाई दे रहा है देख सकते हैं ठीक है यह वाला option आपका open हो जाएगा देख सकते हो यहाँ पर merge profile करके यहाँ पर option दिया है आप यहाँ से अपना जो profile है उसको भी merge कर सकते हैं लिंक करके profile है यहाँ पर जो है आप अपना profile में भी आधार link में भी आप बदलाओ कर सकते हैं कई सारे साथियों का आधार error आ रहा था बहुत सारी समस्या आ रही थी तो अब आपके उन्हीं समस्याओं के समधान cg व्यापम ने दे दिया है जी हाँ यदि आपका दो से तीन profile है यहाँ पर तो आप merge करके केवल एक ही profile बना सकते हो यदि आपका अधार में कोई mistakes हो गया है दूसरे समधित समस्याओं आ रही है तो दी अधार link पर आप जा करके सीधे अधार को update कर सकते हैं जैसा की स्क्रीन पर दीख रहा है डी अधार link को जैसे ही मैंने टच किया देख सकते हो यहाँ पर get OTP करके option आ रहा है आप इसमें अधार नमबर डालेंगे तो यहाँ पर जो है आपका verify OTP आएगा और इसको आप डाल सकते हैं ठीक है भई अधार link यहाँ update कर सकते हो ठीक है दूसरा option देखिए दूसरा है जैसे merge profile पर हम जैसे ही जाते हैं तो आपको screen पर दीख रहा है देख सकते हो यहाँ पर merge profile में मैं गया तो यह जो है profile मेरा open हो रहा है जिसमें देख सकते हैं मैं previous date का form भरा था उसका आ गया है registration ID वगर आ गया है यहाँ पर assistant teacher teacher की भी आ चुका ह है तो यहाँ पर मैं इसको भी बदल सकता हूं देख सकते हैं यहाँ पर mobile number दिया हुआ है mobile number डालेंगे आपके OTP आ जाएंगे ठीक है भई OTP को आप डाल सकते हैं और application जो है secondary profile आप बना सकते हैं ठीक है अर्थाज केवल एक ही profile यहाँ पर रख सकते हो आप merge कर सकते हैं ठीक